और मैं स्लाइड शेयर करता हूँ आपसे, स्क्रीन शेयर करता हूँ, एक मिनट। वालेकुम सलाम बेटे ज़रमीना। अच्छा जी बताओ, स्क्रीन शेयर हुई? इकरा, कल वाले लेक्चर की जो रिकॉर्डिंग है वो ग्रुप में शेयर कर दी हुई है। चलें ठीक है बेटे। अच्छा जी, कल हमने जो पढ़ा था उसको हम रिवाइज करते हैं और फिर आज हम अपनी अगली बात स्टार्ट करते हैं। हमने कल जो लेक्चर समझा था वो ये था कि हम डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को कैसे पहचानते हैं। तो हमने कहा था कि उनके स्ट्रक्चर्स के थ्रू पहचानते हैं। हाँ जी, ग्रुप्स में शेयर हुई हुई है बेटे, रिकॉर्डिंग ग्रुप्स में शेयर हुई हुई है। तो हमने कहा था कि हम इस दुनिया में फैले हुए जो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं उनको कैसे पहचानते हैं, तो हमने बोला था स्ट्रक्चर्स के थ्रू पहचानते हैं कि जैसे ट्री जो है उसका एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर है तो हम उसे ट्री कहते हैं। इसी तरह माउंटेन का एक अलहदा से स्ट्रक्चर है तो हम उसे माउंटेन कहते हैं, ठीक है। इसी तरह कलम, पेन जो है उसका एक डिफरेंट स्ट्रक्चर है। इसी तरह हमने कहा था कि जो आ, आ, दरवाज़ा है, डोर है, विंडो है, इनके डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं। So we recognize the objects in the world through their different and specific structures. फिर इसके बाद हमने कहा था कि इसका मतलब ये हुआ कि जो सेंटेंस होता है उसका भी एक कोई ख़ास स्ट्रक्चर होता है। फिर हमने एक सेंटेंस लिखा था Ali लाइक्स नॉवेल्स, तो हमने दूसरा सेंटेंस कुछ टेढ़ा मेढ़ा सा लिखा था, सेंटेंस नहीं मतलब एक स्ट्रक्चर टेढ़ा मेढ़ा सा लिखा था कि चेयर, वाटर्स और कैमरा।
तो अब हमने कहा था कि Ali लाइक्स नॉवेल्स तो एक सेंटेंस है, लेकिन चेयर, वाटर्स और कैमरा जो है ये सेंटेंस नहीं है। उसकी वजह हमने ये बताई थी कि Ali लाइक्स नॉवेल्स का एक स्पेसिफिक सेंस आ रही है, इसका एक मीनिंग हमारे सामने आ रहा है। अगर इसकी सेंस और इसका मीनिंग हमारे सामने आ रहा है तो इसका मतलब है, सेंस का मतलब होता है कि Ali लाइक्स नॉवल, इन तीन लफ्जों में, इन तीन वर्ड्स में कोई लॉजिकल कनेक्शन मौजूद है, कोई लॉजिकल रिलेशनशिप मौजूद है जिसकी वजह से ये मीनिंगफुल हो रहे हैं। ठीक, अच्छा, उसके बाद हमने देखा कि वो कौन सा रिलेशनशिप है जो जो कि वर्ड्स के ग्रुप को सेंटेंस बनाता है। सेंटेंस लफ्जों का ग्रुप होता है ना, sentence is a group of words. तो वो कौन सा रिलेशनशिप है जो कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स को सेंटेंस का दर्जा दे देता है? तो हमने सबसे पहले ये कहा कि सबसे पहले सेंटेंस में हम ये देखते हैं कि किस लफ्ज में एक्शन हुआ है, एक्शन वर्ड कौन सा है। और एक्शन वर्ड को हम Grammar में कहते हैं वर्ब। और फिर हमने कहा था कि उस एक्शन का जो डूअर होगा वो सब्जेक्ट कहलाएगा। फिर हमने बात की थी कल कि सब्जेक्ट और वर्ब जो है ये दो कंपल्सरी कंपोनेंट्स हैं किसी भी सेंटेंस के। सब्जेक्ट और वर्ब लाजमी है, सब्जेक्ट और वर्ब लाजिम व मलजूम है। और उसके बाद हमने कहा था कि सब्जेक्ट और वर्ब का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको हम क्लॉज कहते हैं। सब्जेक्ट और वर्ब का जो कॉम्बिनेशन है उसको हम क्लॉज कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी भी सेंटेंस में कम से कम एक सब्जेक्ट या एक वर्ब का होना लाजमी है। सब्जेक्ट क्या होता है? एक्शन डूअर होता है। वर्ब क्या होता है? एक्शन होता है। और किसी भी सेंटेंस में एक्शन डूअर और एक्शन का होना लाजमी है, या सब्जेक्ट और वर्ब का होना लाजमी है, या क्लॉज का होना लाजमी है। तो क्लॉज का भी मतलब होता है the combo of the combination of subject and verb. तीसरी बात हमने की थी कि जो ऑब्जेक्ट होता है वो एक्शन रिसीवर होता है, वो एक्टेड अपॉन होता है, और जो ऑब्जेक्ट है वो ऑप्शनल है, वो सेंटेंस में हो भी सकता है और सेंटेंस में नहीं भी हो सकता। उसके बाद हमने टेन सेंटेंसेस किए थे और इन टेन सेंटेंसेस में हमने देखा था कि किन वर्ब्स के बाद ऑब्जेक्ट है और किन वर्ब्स के बाद ऑब्जेक्ट नहीं है। तो फिर हमने ऑब्जेक्ट को भी दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था कि एक आसान ऑब्जेक्ट्स होते हैं, इजी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो देखने से ही पहचाने जाते हैं। और इसकी मिसाल जैसे मैंने दी थी कि Roy killed a snake. Roy killed a snake में ये जो स्नेक है ये ऑब्जेक्ट है, क्यों? कि वो एक्टेड अपॉन है, क्योंकि उसको मारा गया है, क्योंकि उसको किल किया गया है, उसने एक्शन रिसीव किया है तो वो मरा है।
और बाज़ औक़ात टफ ऑब्जेक्ट्स होते हैं। टफ ऑब्जेक्ट्स की मैंने मिसाल दी थी फर्स्ट टू सेंटेंसेस से कि ज़िया बिल्ट the station और the train reached the station. तो ज़िया बिल्ट the station में स्टेशन ऑब्जेक्ट है, लेकिन the train reached the station में जो स्टेशन है वो ऑब्जेक्ट नहीं है। तो टफ ऑब्जेक्ट्स को कैसे पहचाना जाता है, उसके दो मेथड्स हमने, दो शॉर्टकट्स हमने निकाले थे कि या तो सेंटेंस का पैसिव वॉइस बना लीजिए, जैसे कि the the station was built by Zia हो सकता है, तो पैसिव वॉइस उसी सेंटेंस का बनता है जिसमें ऑब्जेक्ट होता है। एक शॉर्टकट हमने ये निकाला था और दूसरा शॉर्टकट हमने ये निकाला था कि जो ऑब्जेक्ट होता है वो समवन या समथिंग होता है। ऑब्जेक्ट जो होता है वो समवन या समथिंग होता है। तो ऑब्जेक्ट को हम रिप्लेस कर सकते हैं समवन या समथिंग से, जैसे कि ज़िया बिल्ट समथिंग, लेकिन the train reached something नहीं हो सकता। तो अगर ज़िया बिल्ट समथिंग हो सकता है तो ज़िया बिल्ट समथिंग में समथिंग ऑब्जेक्ट है। इसी तरह ज़िया बिल्ट the station में स्टेशन भी ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट की ये क्वालिटी होती है कि जनरली उसको समवन या समथिंग से रिप्लेस किया जा सकता है, ये ऑब्जेक्ट की क्वालिटी है। अच्छा, फिर ऑब्जेक्ट को हुम और व्हाट से भी रिप्लेस किया जा सकता है, ये एक तीसरा शॉर्टकट है। लेकिन कल क्योंकि फर्स्ट डे था तो इस वजह से मैंने तीसरा शॉर्टकट नहीं बताया, ताकि मतलब ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो बम्बार्डमेंट ना हो। Thank you. तो ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो बम्बार्डमेंट ना हो। तो आज जो है वो एक नई चीज़ सुन लीजिए कि जो ऑब्जेक्ट होता है, अब हमारे पास तीन टोटके, तीन शॉर्टकट्स मौजूद हैं। पहला शॉर्टकट क्या है कि सेंटेंस का पैसिव वॉइस बनाइए। अगर पैसिव वॉइस बनता है तो उसमें ऑब्जेक्ट होगा। मिसाल के तौर पे ये सेंटेंस देखिए, Zia built the station, the station was built by Zia. अच्छा, दूसरा शॉर्टकट, समवन या समथिंग से रिप्लेस कर लीजिए तो भी ऑब्जेक्ट निकल के सामने आ जाएगा। ज़िया बिल्ट समथिंग यानी ज़िया बिल्ट the station. अब समवन या समथिंग से रिप्लेस होने वाला जो है वो भी ऑब्जेक्ट होता है, और व्हाट और हुम से रिप्लेस होने वाले भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे Zia built what, the train reached what नहीं हो सकता, the train reached where तो हो सकता है। तो वेयर का जवाब देने वाला वो ऑब्जेक्ट नहीं होता। तो अब हमारे पास ये थ्री शॉर्टकट्स मौजूद हैं। How to recognize tough objects. पहला है make passive voice, replace with someone and something. इसे मैं लिख देता हूं रिप्लेस विद।
someone or something, या replace with replace with what or whom। ठीक है, तो what और whom से भी ऑब्जेक्ट रिप्लेस हो जाते हैं। अब फिर इसकी प्रैक्टिस देख लेते हैं। He played cricket, अब हम सिर्फ इसकी बात करते हैं। अब देखते हैं कि क्रिकेट जो है वो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट नहीं है। तो पहला टोटका जो है वो क्या है, पैसिव वॉइस बनाइए। Cricket was placed by played by him, हो सकता है तो क्रिकेट ऑब्जेक्ट है। दूसरा जो शॉर्टकट है, he played something, तो क्रिकेट ऑब्जेक्ट है। तीसरा जो शॉर्टकट है, he played what, और जवाब में आएगा क्रिकेट। ठीक है, अब तीन शॉर्टकट्स हो गए हम लोगों के पास। अब देखिए सेंटेंस नंबर फोर को, इसमें देख लें he played well. अब हमने ये चेक करना है कि वेल ऑब्जेक्ट है या नहीं। पैसिव वॉइस भी इसका नहीं बनता। Well is play well was placed by played by him, बिल्कुल नहीं हो सकता। अच्छा, he played well को समथिंग से भी रिप्लेस नहीं किया जा सकता। He played something नहीं, वेल is not something. अच्छा, he played what, ये भी नहीं हो सकता। He played how तो हो सकता है, यानी वेल जो है वो खेलने का अंदाज है, he played what नहीं हो सकता। इसी तरीके से अब हम आ, ये जो फिफ्थ सेंटेंस है इसको देखते हैं कि मी इसमें ऑब्जेक्ट है या नहीं है। अब हमारे पास तीन शॉर्टकट्स मौजूद है। अकरम डिसीव्ड मी, अच्छा I was deceived by Akram, पहला शॉर्टकट बिल्कुल ठीक है, मी ऑब्जेक्ट है। अच्छा, अकरम डिसीव्ड समवन, ये भी बिल्कुल ठीक है, अकरम ने किसी को डिसीव किया ना और वो मैं हूं। अच्छा, अकरम डिसीव्ड हुम, अब हुम जो है इसका मतलब है किसको, और जवाब में मी आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि सेंटेंस नंबर फाइव में ये जो मी है ये ऑब्जेक्ट है। अब उसके बाद हम सेंटेंस नंबर सेवन देखते हैं। ये था Zia entered the room. Zia entered the room. अब इसका पहले पैसिव वॉइस बनाते हैं। The room was entered by Zia, बिल्कुल नहीं हो सकता।
Zia entered something बिल्कुल नहीं हो सकता। जिया एंटर्ड समवन बिल्कुल नहीं हो सकता। जिया एंटर्ड what ये भी नहीं हो सकता। जिया एंटर्ड वेयर जरूर हो सकता है, और ऑब्जेक्ट वेयर को रिप्लेस नहीं करता या वेयर ऑब्जेक्ट को रिप्लेस नहीं करता। या जिया एंटर्ड हुम ये भी नहीं हो सकता। तो the room जो है यहां पर ऑब्जेक्ट नहीं है। तो अब हमारे पास तीन चीजें मौजूद हैं ऑब्जेक्ट को पहचानने की। अब जब हम ऑब्जेक्ट पहचान लेंगे तो फिर हमने बोला था कि ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव वर्ब क्या होते हैं। अगला हमारा स्टेप ये था, और हमने कहा था कि अगर किसी वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट है तो हम उस वर्ब को कहेंगे Transitive Verb. अगर आपने सब्जेक्ट पहचान लिया, आपने वर्ब पहचान लिया, आपने ऑब्जेक्ट भी पहचान लिया। अब अगर अब अगर किसी वर्ब के आगे ऑब्जेक्ट है तो ऐसा वर्ब कहलाएगा Transitive Verb, और अगर किसी वर्ब के आगे ऑब्जेक्ट नहीं है तो ऐसा वर्ब कहलाएगा इंट्रांजिटिव वर्ब। ठीक है। अच्छा, ट्रांजिटिव, इस नाम को भी देखो ना, ट्रांजिटिव यानी Transitive Verb वो वर्ब होता है जो अपने एक्शन को ट्रांसफर करता है आगे ऑब्जेक्ट पे, यानी उसके आगे ऑब्जेक्ट होगा तो ट्रांसफर करेगा ना। और इसी तरह इंट्रांजिटिव वर्ब जो है ये ऐसा वर्ब होता है जो एक्शन तो होता है उसमें, लेकिन आगे ट्रांसफर नहीं करता ऑब्जेक्ट पे, ट्रांसफर नहीं करता ऑब्जेक्ट पे क्योंकि ऑब्जेक्ट होता ही नहीं उसके आगे। ट्रांजिटिविटी और इंट्रांजिटिविटी के बाद हमने कल बात की थी कि, बल्कि हमने क्या, आपने खुद इसकी डेफिनेशन बताई थी और कल बड़ी अच्छी बात लगी मुझे कि आप, कल हमने ये बात की थी बेटे कि हमने बुकिश डेफिनेशंस की तरफ नहीं जाना। बुक्स में तो ये चीजें भरी हुई हैं, अगर बुक्स में subject verb object भरे पड़े हैं, उनकी डेफिनेशन भी भरी पड़ी है, तो हमें समझ क्यों नहीं आती? तो इसका मतलब है कि हमें अपने अंदाज से समझना होगा, हम खुद एनालिसिस करेंगे, खुद चीजों को जान लेंगे, अपनी डेफिनेशंस बनाएंगे समझने के लिए। अच्छा जी, फिर मैंने आप लोगों से पूछा था, मैंने आपसे पूछा था कि बताइए Ali gets up early in the morning में इन the morning क्या क्लॉज है या नहीं है? तो आप लोगों ने खुद कहा था कि सर ये क्लॉज नहीं है।
मैंने पूछा था क्यों नहीं है, तो आपने कहा था कि सर क्लॉज में सब्जेक्ट और वर्ब का होना लाजमी है। तो इन the morning में ना तो सब्जेक्ट है ना ही वर्ब है, लिहाजा ये क्लॉज नहीं है। फिर जो आपने बोला था तो उसी से हमने डेफिनेशन बना ली। ये हमने डेफिनेशन बनाई क्या कि phrase is a part of a sentence. Phrase फिक्रे का ऐसा हिस्सा होता है इन विच, जिसमें सब्जेक्ट ना हो या वर्ब ना हो या सब्जेक्ट और वर्ब दोनों ही ना हो, तो उसको हम बोलते हैं उसको हम बोलते हैं phrase. अच्छा जी, तो phrase सेंटेंस का ऐसा पार्ट होता है, phrase is a part of a sentence in which either subject or verb or both are missing. या सब्जेक्ट नहीं होता या वर्ब नहीं होता या दोनों नहीं होते। अच्छा मेरा बच्चा, जिस जिसके कैमरास ऑन है ना वो प्लीज ऑफ कर दें, ठीक है, चलें जी। अच्छा, अब हम phrase के बाद, अच्छा अब phrase के बारे में एक और बात भी सुन लीजिए कि phrase मीनिंगफुल तभी होता है जब सेंटेंस के अंदर आता है। तो फ्रेजेस को घटिया ना समझिएगा कि phrase ऐसा पार्ट है जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब दोनों नहीं है, शर्म आनी चाहिए इसे। तो phrase कोई घटिया चीज नहीं है, phrase की अपनी क्वालिटीज हैं। वो एडिशनल इंफॉर्मेशन देता है, वो बाज़ औक़ात प्लेसेस का बताता है, बाज़ औक़ात मैनर्स का बताता है, किसी काम करने के अंदाज का बताता है, पर्पसेस का बताता है कि इस एक्शन का पर्पस क्या है, जो एक्टिविटी परफॉर्म हुई है सेंटेंस में उसका पर्पस क्या है। फ्रेजेस की अपनी ड्यूटीज हैं। बस उस वो ये है कि phrase में सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होते, या सब्जेक्ट नहीं होता या वर्ब नहीं होता या दोनों नहीं होते। अच्छा, अब फ्रेजेस यूं समझ लें कि phrase जो है ना एक पाकिस्तानी है, एक पाकिस्तानी की वैल्यू पाकिस्तान में है, जैसे ही बाहर निकलता है तो वो वैल्यूलेस हो जाता है बेचारा। या पाकिस्तानी की बजाय मैं यूं कहूं कि phrase जो है ना किसी भी मुल्क का शहरी है कि जब वो अपने मुल्क में होता है तो उसकी कदर कीमत होती है, किसी दूसरे मुल्क में चला जाए तो वो बेचारा बे यारो मददगार हो जाता है जनरली। ठीक है, जैसे कि अगर मैं कहूं कि Ali gets up early in the morning, अब इन the morning यहां पर मीनिंगफुल है, लेकिन अगर मैं आप बच्चों से कहूं कि बॉयज एंड गर्ल्स, अच्छा या तो मैं यूं कहूं कि boys and girls I get up early in the morning, आप कहेंगे सर क्या बात है, बहुत अच्छी आदत है आपकी कि आप सुबह सुबह उठते हैं। लेकिन अगर मैं आप बच्चों से कहूं कि boys and girls in the morning, तो आप कहेंगे कि सर ये क्या बात की है। आप कहेंगे कि सर कि आप थक गए हैं, मेरा ख्याल है आप रेस्ट कर लें, आप तो ब्रोकन सेंटेंसेस बोल रहे हैं। बेटा समझ आ रही है? चले माशाल्लाह। मैंने कहा इतने अदब से सारे बच्चे चुप बैठे हुए हैं, मैंने कहा हैं भी कि नहीं। चलें, that's very good. अच्छा, पाकिस्तानी सेज जी सर आ रही है समझ। चलें अच्छा जी, अब हम फिर ये थी कल की दोहराई, ये थी कल की रिवीजन। आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं और ये लिखा lecture-2. अच्छा ये lecture-2 और आज है तेईस। अच्छा जी, आज जो हमने बात करनी है वो देखिएगा। आज हमारा पॉइंट है पॉइंट नंबर वन कि what is, बल्कि पहले मैं सेंटेंस लिखता हूं। सेंटेंस है Ali writes novels. Ali writes novels.
और दूसरा सेंटेंस है Ali is a writer. अब ये दो फिक्रे हैं बेटे। अब जरा बताना शुरू करो, सेंटेंस नंबर वन में अली क्या है? सब्जेक्ट है, शाबाश, सब्जेक्ट है। अब मुझे बताओ, अब मुझे प्रूव करो ये सब्जेक्ट है। शाबाश, एक्शन डूअर है, डूअर ऑफ एन एक्शन है, शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अब मुझे बताइए कि राइट्स क्या है? शाबाश, वर्ब है। अब मुझे प्रूव कीजिए कि ये वर्ब है। हदीका कह रही है एक्शन है। किरण, नासिर, जरमीना, hi one double zero one double zero, Pakistani, Noor Shahzadi, Kiran, ठीक हो गया जी। तो ये आपने प्रूव कर दिया कि ये वर्ब है। तो अब मुझे मेरा तीसरा सवाल, अली और राइट्स, इनको अगर मिला के बोलोगे तो अच्छा, उन्होंने पहले ही लिख दिया। ठहरे, मैं ये एवरीवन करता हूं। सब्जेक्ट और वर्ब को के कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं? क्लॉज कहते हैं। शाबाश। अब मुझे बताओ sentence number one, sentence number one का क्लॉज क्या है? सेंटेंस नंबर वन का क्लॉज क्या है? Ali राइट्स। शाबाश, अली राइट्स, ये हो गया क्लॉज, बिल्कुल ठीक हो गया जी, शाबाश, बिल्कुल ठीक हो गया जी। सना कह रही हैं, मुजना कह रही हैं अली राइट्स, मानो एंजल कह रही हैं अली राइट्स। अपने ठीक ठीक नाम लिखा करो बेटे, ताकि मैं बुला तो सकूं। शहजाद, मुनीबा, अली राइट्स, बिल्कुल ठीक है।
शहजाद अली कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। अच्छा इकरा, शुख शुगला शुगला, Ali राइट्स, ये मैंने तलफ़्फ़ुज़ ठीक बोला है? शुगला है ये। फातिमा भी कह रही हैं ठीक है, ठीक हो गया जी मेरा बच्चा। अच्छा अब देखो, अब मैं अगली बात जो करता हूं ना, फिर आप कहोगे कि सर कल कल तो आपने हमें गलत पढ़ाया है। फिर अब सेंटेंस नंबर टू में भी अली सब्जेक्ट है हुजूर, और सेंटेंस नंबर टू में इज वर्ब है। अब कहोगे सर आपने तो कहा था कि जो वर्ब होता है, अब जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन डूअर होता है, और जो वर्ब होता है उसके अंदर एक्शन होता है, तो इसका मतलब है कि कल का तो सारा फिर वो हमारा जो लेक्चर था वो जाया गया। Ali is a writer में मैं कह रहा हूं अली सब्जेक्ट है और इज वर्ब है, और मैं कह रहा हूं कि अली इज भी clause है। ना जी ना, helping verb नहीं है ये, no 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 no. अब मेरी बात समझो, हाँ जी जमीना ठीक कह रही है। अब देखो जी, अब मैंने इसको कर दिया small, Ali is a writer में, हाँ अब हम बात इस वक्त कर रहे हैं लिंकिंग वर्ब्स की। Linking verb, अब बेटे linking verb एक ऐसा वर्ब होता है जिसमें एक्शन नहीं होता। Linking verb is equal to no action, और जब इस वर्ब में एक्शन नहीं है तो उसका जो सब्जेक्ट है वो एक्शन डूअर भी नहीं होता। अब मेरी बात गौर से समझो। अब मैं बेटे यूं करूंगा, देखिए, तो वर्ब जो होगा फिर इसका मतलब है कि उसकी टू टाइप्स हो गई ना। Verb has two types. Verb की जो पहली टाइप है वो है action verb, और वर्ब की जो दूसरी टाइप है वो है linking verb. Helping verb की तरफ हम बाद में जाएंगे, अभी अभी helping verb का जिक्र नहीं करना। Linking verb, अब action verb की फिर आगे टू टाइप्स हैं, वो कौन सी? या तो Transitive Verb या तो Transitive Verb या फिर intransitive verb. देखो तो इसका मतलब हुआ कि वर्ब की टू टाइप्स हैं। पहली जो टाइप है वो है Action Verb और जो दूसरी टाइप है वो है linking verb. मैं जनाब linking verb माहम मैं जब मुकम्मल ना समझाऊंगा तो आगे नहीं चलूंगा मैं। अब linking verb कैसा वर्ब होता है? ये ऐसा वर्ब होता है जिसके अंदर linking verb को कैसे पहचानते हैं? एक तो इस वर्ब में एक्शन नहीं होता, No action. दूसरा ये वर्ब Alone होता है सेंटेंस में, Alone, अकेला, तन्हा, इसके इर्द गिर्द कोई और वर्ब मौजूद नहीं होता। अब देख लें, हम रोजमर्रा जिंदगी में linking verb के बेशबहा बेतहाशा सेंटेंसेस बोलते हैं, और कैसे पता चलता है उन सेंटेंसेस का? उनमें एक्शन नहीं होता। जैसे कि मैं कहूं कि जैसे मैं कहूं कि Iqbal is our national poet. जैसे मैं कहूं कि the boys were in the room. जैसे मैं कहूं कि I am a teacher. जैसे मैं कहूं, एक मिनट बेटे, अच्छा, जैसे मैं कहूं कि we are students, या मैं कहूं कि we are in a hurry, हम जल्दी में हैं, या मैं कहूं कि the kites were in the sky. अब इन छह सेंटेंसेस को देखिए, हम इज को हाईलाइट करते हैं, हम वर को हाईलाइट करते हैं, एम को हाईलाइट किया, आर को हाईलाइट किया, फिर आर को देखिए आप और फिर वर को देखिए आप। अब आप इन सेंटेंसेस को देख लो बेटे, ये जो is, M, are और वॉज, वर वगैरह आए हैं यहाँ पे, ये सारे लिंकिंग वर्ब्स हैं। linking verb की पहचान क्या है? एक्शन नहीं होता उसमें। अगर linking verb में एक्शन नहीं है ना, तो पूरे सेंटेंस में ही एक्शन नहीं होता। वर्ब तो दिल होता है ना किसी भी सेंटेंस का। कल मैंने जैसे आपको बताया था कि जो वर्ब है, verb is the heart of a sentence. तो linking verb की पहचान क्या है? वो ऐसा वर्ब हो, होगा जिसमें एक्शन नहीं होगा, और अगर वर्ब में एक्शन नहीं है तो पूरे फिक्रे में एक्शन नहीं है। एक्शन जो है वो वर्ब डिटरमिन करता है। ना एडवर्ब एक्शन को बता सकता है, ना एडजेक्टिव बता सकता है, ना सब्जेक्ट बता सकता है, वर्ब बताता है। तो अगर वर्ब, अगर linking verb आ गया है, linking verb की पहली पहचान क्या है? No action. और अगर linking verb में एक्शन नहीं है तो पूरे सेंटेंस में एक्शन नहीं है। linking verb की अपनी क्वालिटीज हैं, वो बाज़ औक़ात इंट्रोडक्शंस देता है। जैसे Iqbal is our national poet, ये इकबाल, अलामा इकबाल का इंट्रोडक्शन है। The boys were in the room, ये अब वर हमें बता रहा है कि इनका सब्जेक्ट प्लूरल है, बॉयज। वर हमें ये भी बता रहा है कि पास्ट का टेंस है। वर हमें ये भी बता रहा है कि आगे लड़के जो है वो हैं, वो थे कहां, लेकिन बस इसमें एक्शन नहीं है। I am a teacher, अब I am a teacher में कोई एक्शन नहीं है, लेकिन एम ये बता रहा है कि सब्जेक्ट I है, एम ये भी बता रहा है कि टेंस प्रेजेंट का है। तो linking verb अपने रोल परफॉर्म करता है, linking verb की अपनी खसूसियात हैं, बस काम नहीं करता, एक्शन नहीं होता उसमें। और दूसरी पहचान linking verb की क्या है? तन्हा होता है, अकेला। अब सेंटेंस नंबर वन में देख लें, इसके दाएं बाएं कहीं और वर्ब नहीं नजर आएगा, वर्ब को पटकने नहीं देता अपने आसपास। ये the boys were in the room, were अकेला है, कोई और वर्ब नहीं है, ना द वर्ब है, ना बॉयज, ना इन the room, कोई वर्ब नहीं है। एक मिनट बेटे होल्ड कीजिएगा जरा।
अच्छा, we are students, हम स्टूडेंट्स हैं। हम ये नहीं सेंटेंस बता रहा कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्या करते हैं, या हमने क्या किया, या हम क्या करेंगे, ये नहीं बता रहा, एक्शन नहीं है इसमें। The kites were in the sky, ये सिर्फ उनकी प्रेजेंस बता रहा है बस। तो linking verb की समझ आई है? जरमीना कह रही हैं यस, सना, हदीका, शुगला, वीवो, माहम, पाकीज़ा, संतोष, नासिर, फरवा, शाबाश। हाँ नहीं ठीक है मेरा बच्चा। अब ना मुनीबा, ठीक है मेरा बच्चा, ठीक है जी। नूर कह रही हैं, इकरा कह रही हैं, ठीक है मेरा बच्चा। अब ना, अब देखो, अब जो आपने कहा था ना helping verb का, अब हम वो देखते हैं। Just a minute. Ismail कोई बात पूछनी है? मोहम्मद इस्माइल वली, ठीक है बेटे, अच्छा ठीक है बेटे, ठीक है। अब आपने जो helping verb की बात की थी ना, अब हम एक कैप्शन लिखते हैं यहां पे, difference between linking verb and helping verb. अब ये देखो बेटे, अब दो सेंटेंसेस लिखता हूं। मेरा बच्चा कैमराज ऑफ कर दो बेटे, कैमराज ऑफ कर दो अपने अपने। वर्ब। अच्छा जी, अब सेंटेंस नंबर वन देखिए, I am a teacher, I am teaching.
अच्छा बेटे, ये बेटे यहां स्टॉप वीडियो का ना आइकॉन बना होगा, स्टॉप वीडियो का आइकॉन बना होगा। जैन आप इस वक्त हो क्लास में? तो हो सकता है बच्चों को पता ना हो इस तरह के ये कैमरास कैसे ऑफ करने हैं, तो आप जरा इनको गाइड कर दो। चले, अच्छा जैन साहब हैं, ठीक हो गया जी। अब हुजूर वाला, इन दो सेंटेंसेस में जो एम्स हैं इनमें जमीन आसमान का फर्क है। आप जरा इन दो एम्स को देखो। पहला जो एम है वो है, हाँ, I am a teacher में ये जो एम है ये linking verb है, हाँ जी, और सेकंड वाला जो है वो helping verb है। कैसे कि I am teaching. देखो helping verb का मतलब क्या हुआ, helper of a main verb, helper of a verb. Helping verb एक ऐसा लफ्ज होता है जो मेन वर्ब की हेल्प करता है, और वो अकेला भी नहीं होता। बात को लॉजिकली समझो। देखो एक गाड़ी है, उसका एक ड्राइवर है, कंडक्टर है, ठीक है। कंडक्टर को हम कह देते हैं हेल्पर। हेल्पर अकेला किस तरह मैनेज कर सकता है गाड़ी को? जब तक ड्राइवर नहीं होगा कंडक्टर तो एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता बेचारा। इसी तरह helping verb है मोहताज, helping verb है मोहताज, वो उसका कोई ना कोई मेन वर्ब होता है उसके आसपास, वो कभी उससे पहले हो सकता है, कभी उसके बाद में हो सकता है। फिर याद रखना helping verb मोहताज है, हेल्पर है, या यूं समझ लो ये मतलब एक चाय वाला खोखा है, एक चाय बनाने वाला है और एक उसका हेल्पर है, जिसको हम कहते हैं छोटे चाय ले आ। तो ये जो helping verb है ना, ये वो छोटा है, छोटा चाय वाला। linking verb जो है, <laughs> हाँ उमैर thank you बेटे। अब linking verb जो है वो मेन वर्ब है। linking verb की वही वर्थ है जो कि action verb की वर्थ है। ये दोनों पैरेलल वैल्यू है इनकी, एक जैसी सेम वैल्यू है दोनों की। फिर समझिए, और क्लॉज भी दोनों बनाते हैं। अभी एक बेटी ने सवाल पूछा था, मैं खुद जानबूझ के रुक गया, अब मैं जवाब देता हूं उसका। सब्जेक्ट और action verb ये भी क्लॉज है, सब्जेक्ट और linking verb ये भी क्लॉज है। ऐसे करते हैं हम, एक मिनट, तीनों सेंटेंसेस इकट्ठे लिखते हैं। I teach English, अब देखो, अब इन तीन सेंटेंसेस पे फोकस कीजिए। आई हो गया सब्जेक्ट, टीच हो गया verb. I teach English. अब ये जो टीच है ये action verb है, तो आई और टीच ये भी क्लॉज है, और दूसरा फिक्रा है I am a teacher, I और एम ये भी क्लॉज है। हाँ फरवा बिल्कुल ठीक कह रही है। तो आई और टीच ये भी क्लॉज है, सब्जेक्ट और वर्ब, यानी सब्जेक्ट और action verb ये भी क्लॉज होता है, सब्जेक्ट और linking verb ये भी क्लॉज होता है, लेकिन सब्जेक्ट और helping verb clause नहीं बना सकते। सेंटेंस नंबर थ्री में जो क्लॉज है ना वो ये है, आई और टीचिंग, ये एम यहां पर helping verb है। अब आप लोग फर्क कर पाओ। अच्छा, अब मुझसे कोई पूछता ना सर बताएं एम क्या है, तो मैं उसको कहता हूं कि सेंटेंस बोलो पहले। अच्छा, वॉइस में इशू आ रहा है? मेरी वॉइस क्लियर है आप लोगों को? हम्म हम्म हाँ वही ना कि बेटे ये तो बड़ा मेरा बड़ा स्ट्रांग यहां पर है, ये जो कनेक्शन है मेरा स्ट्रॉन्ग फाइबर का है, स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, तो यहां से इशू नहीं है, आपके उधर रिसेप्शन पे इशू है, तो कोई बात नहीं है, जैन साहब कर रहे हैं रिकॉर्ड, तो रिकॉर्डेड लेक्चर इंशाल्लाह आपको भेज दूंगा मैं अगर वॉइस का इशू है। लेकिन वो इरिटेशन तो होती है ना, क्योंकि जो लाइव लेक्चर की बात है वो। सना कह रही है now clear sir, thank you. Shumaisa बोल रही हैं अस्सलाम वालेकुम सर। शुमैसा आपने अब ज्वाइन किया है बेटे? अच्छा चलें, इसका भी हम निकालते हैं सोल्यूशन। अच्छा अब मेरी बात सुन लो, अब action verb में, linking verb में और helping verb में फर्क कर लोगे ना बेटे?
हाँ, और मेरे जो टर्म्स हैं उसको याद रखना कि जो linking verb है वो तन्हा है, वो वन मैन आर्मी है, लेकिन जो helping verb है ना, हाँ जो helping verb है वो मोहताज है, वो अपने इर्द गिर्द मेन वर्ब मांगता है तभी वो एग्जिस्ट कर सकता है, वरना helping verb एग्जिस्ट नहीं करता मेन वर्ब के बगैर। अब हम अगर ये हमारे कॉन्सेप्ट्स कुछ हम समझ पाए हैं इन्हें, तो अब हम कुछ और सेंटेंसेस लिखते हैं, या पहले हम ये लिख लें note, a linking verb has no action. ये हो गया पहली बात। अभी करते हैं हमजा, अभी करते हैं मेरा बच्चा, ठहरो, मैं इसकी प्रैक्टिस करवाता हूं ना तो फिर आपको मजीद क्लियर हो जाएगा। A linking verb has no action. दूसरी बात, a linking verb exists alone in a sentence. A linking verb can also make a clause. ये हो गई बातें linking verb की, ये तीन बातें हो गई linking verb की। अब हम आते हैं helping verb की तरफ, फिर इस प्रैक्टिस करेंगे उसके बाद helping verb की। अब देखिए sentence number one, a helping verb cannot stand alone.
A helping verb is not a main verb. A helping verb is the helper of a main verb. अब अगर इसमें मैं पहचान की तरफ जाऊं ना, सैयद मुश्तबा शाह, कोई बात नहीं बेटे, मैंने इसको मैं रिकॉर्डिंग पे लगाया हुआ है, मैंने जैन साहब ने रिकॉर्डिंग पे लगाया हुआ है। A linking verb has no action. A linking verb can stand alone in a sentence. ये दो चीजें हैं जो linking verb की पहचान कराती हैं। अब हम जाते हैं इसकी ड्रिल की तरफ। अब बेटे मैं सेंटेंसेस लिखता हूं, जैसे कल हमने प्रैक्टिस की थी ना, वैसे ही आप मुझे अब प्रैक्टिस करके बताओगे। Sentence number one, action verb एक ऐसा वर्ब है बेटे जिसमें एक्शन होता है, जैसे कि I teach English, जैसे कि I walk on the road, I walk, ठीक है, यही क्या करते हैं हम। अब देखें, Zia Zia walks Zia walks fast. चले, sentence number two, Zia is a nice man. Sentence number three, Zia is walking fast. Sentence number four, Amjad told a lie. Sentence number five, Amjad was telling a lie. Six, Amjad was a liar.
चलो जी, अब मुझे बताओ वॉक्स को क्या कहोगे? Action Verb है, linking verb है कि helping verb है? Action Verb है, शाबाश शाबाश। जिया वॉक्स फास्ट, शाबाश। अच्छा, अब मुझे बताओ Zia is a nice man, is को क्या कहोगे? linking verb है या helping verb है? linking verb है, शाबाश शाबाश, वेरी गुड, शाबाश। मुझे प्रूव करो linking verb है, prove it that is is a linking verb. शाबाश। एक तो Alone है, दूसरा इसमें एक्शन नहीं है। एक तो Alone है, दूसरा इसमें एक्शन नहीं है। शाबाश शाबाश। एक तो तन्हा है, दूसरा इसमें एक्शन नहीं है। No action and alone, no action and alone, बिल्कुल ठीक है, शाबाश। सेंटेंस नंबर थ्री में इज क्या है, इसके बारे में जरा बताइएगा। helping verb है, helping verb है। अब इसे प्रूव कर दो कि ये helping verb है। Prove it that is is a helping verb here. मोहताज है, <laughs> अच्छा ठीक है, help helper of a main verb है। हाँ, हेल्पर है यहां पर, संतोष कह रहे हैं हेल्पर है, मुजना कह रही हैं हेल्पर है। अच्छा, अमीर हमजा कह रहे हैं छोटू है ये। <laughs> ठीक है, it is not the main verb, बिल्कुल ठीक है। हाँ, और ये अकेला नहीं है, इसका मेन वर्ब मौजूद है, हेल्पर, बिल्कुल। शुक्ला भी ठीक कह रही हैं, सईद भी ठीक कह रहे हैं, शाबाश। अच्छा, Amjad told a lie, told यहां पर बोलिएगा क्या है? वर्ब है। कौन सा वर्ब है? Action Verb है कि linking verb है? Action Verb है, बोला जा रहा है इसके अंदर, ये Action Verb है। शाबाश शाबाश, ठीक है। Amjad was telling a lie, इसमें वाज क्या है? Helping verb है, शाबाश, helping verb है, शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, मुझे प्रूव कर दो helping verb है।
हेल्पर है, हेल्पर है मेन वर्ब का, शाबाश, मेन वर्ब की हेल्प कर रहा है, ठीक है, क्योंकि इसके साथ मेन वर्ब मौजूद है। टेल का हेल्पर है, helper of the main verb, शाबाश बेटे, गुड। अच्छा, अब मुझे बताइए कि सेंटेंस नंबर सिक्स में वाज क्या है? ये linking verb है। linking verb कैसे है? नंबर वन, एक तो इसमें एक्शन नहीं है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, शाबाश शाबाश, No action, बिल्कुल ठीक है संतोष, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हदीका बेटी सही कह रही है, शाबाश। एक तो इसमें एक्शन नहीं है, Amjad was a liar, Amjad liar था, हाँ जी, एक्शन नहीं है इसमें, because there is no action. Ijaz Ahmad सही कह रहे हैं, इकरा सही कह रही हैं, और फिर है भी Alone. Alone का मतलब है कि देखो वॉज के आसपास कोई और वर्ब नहीं है, तो linking verb जो होता है ना, एक तो इसमें एक्शन नहीं होता, दूसरा ये होता भी तन्हा है, जनरली ऐसा ही होता है जनरली। और helping verb अकेला नहीं होता, हेल्पर है ना बेटे। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि एक मुलाजिम कहे कि मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द अपने लिए मालिक रखूंगा। मुंजा हम यूं बात करते हैं कि वॉज वगैरह आप ना यूं समझो, सेंटेंस में अगर वॉज वर है और उस सेंटेंस में कोई एक्शन नहीं है तो इसका मतलब है वो linking verb है। मेन आप मुजना यूं समझो ना बेटे, क्या कि was were is am are वगैरह उसको चेक किया करो। अब देखो अगर मैं कहूं सना, इसके बाद हमने करना है मैक्सिमम helping verbs कितने आते हैं मेन वर्ब के साथ, और उसके बाद फिर हम एक सेंटेंस में देखेंगे कि मैक्सिमम क्लॉज कितने आते हैं, कितने आ सकते हैं, क्लॉज आइडेंटिफाई करेंगे हम। तो आज हमारी क्लॉज आइडेंटिफिकेशन का है। इसके बाद अगला जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि helping verbs एक मेन वर्ब के साथ मैक्सिमम कितने आ सकते हैं। अच्छा, मैं बात कर रहा था, मुजना बेटी ने पूछा था, तो मुजना आप यूं समझो ना, सेंटेंस आपके सामने आया है और उसमें is am are was were भी हैं और उस सेंटेंस में एक्शन नहीं है, तो यूं समझ लो कि वो is am are was were जो होंगे वो linking verbs होंगे। इकरा क्लॉज क्लियर हो जाता है, अभी क्लियर करवाता हूं।
इकरा, आप मुझे ये बताओ कि किसी भी सेंटेंस में कौन सी दो चीजें होने कौन सी दो चीजों का होना लाजमी है? सेंटेंस में कौन सी दो चीजें होना लाजमी है? एक तो हो गया सब्जेक्ट, दूसरा हो गया वर्ब। तो आप यूं ना ना कहो कि सब्जेक्ट और वर्ब, आप कहो clause का होना लाजमी है। सब्जेक्ट और वर्ब को मिला के इसके कॉम्बो को हम clause कहते हैं। हाँ जी, तो जहां आप कह रहे हो कि किसी भी सेंटेंस में दो चीजों का होना लाजमी है, सब्जेक्ट और वर्ब को, इसको हम एक और अंदाज में कह देते हैं, हाँ, कि किसी भी सेंटेंस में एक clause का होना लाजमी है, यानी वन सब्जेक्ट और वन वर्ब का जो कॉम्बो बनता है वो clause होता है। मीर वाइज ने एक बात पूछी है, ये अभी मैं इसका जवाब देता हूं, अभी जवाब देता हूं मीर वाइज। अच्छा जी, क्योंकि मैंने तो कहा था ना कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि सेंटेंस में एक्शन हो और उसका डूअर ना हो, बल्कि मीर वाइज की बात का जवाब देते हैं पहले। ये सेंटेंस है बेटे, ओपन the door, क्या ये सेंटेंस है? अच्छा, संतोष कहते हैं इंपेरेटिव है, जरमीना को भी पता है इंपेरेटिव है। नहीं, मुझे नहीं पता, मुझे किसी और तरीके से समझाओ। ओपन the door, क्या ये सेंटेंस है? भाई मैंने तो कल कहा था कि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब दोनों का होना लाजमी है। अब यहां पर ये जो ओपन है, ये वर्ब तो मौजूद है। जाहिर बलोच कह रहे हैं सर सेंस कंप्लीट नहीं है। हाँ, तो हुजूर हमने जो बात की थी वो ठीक की थी। ओपन the door का सब्जेक्ट होता है और वो यू है, जो कि अंडरस्टूड होता है, कभी बोला जाता है कभी नहीं बोला जाता। हाँ संतोष, ऐसे बेटे देखो, इसमें कमांड है बिल्कुल, इसमें एडवाइस भी हो सकती है, रिक्वेस्ट भी हो सकती है। हाँ, राना साहब कह रहे हैं कि यस सर सेंटेंस है क्योंकि इसमें वर्ब भी है और इसमें सब्जेक्ट भी अंडरस्टूड है। अच्छा, अब मेरी बात सुनो, समझो। अब किसी को अगर कहा जाए ओपन the door, इसका मतलब होता क्या है? I open the door, he opens the door, they open the door, या you open the door.
तो ओपन the door का मतलब है you open the door. हाँ जी, तो हुजूर वाला ये सेंटेंस है और इसमें क्लॉज भी मौजूद है। clause होगा इसमें यू और ओपन। हाँ, और ये चीज मैं जब भी पढ़ाता हूं ना तो मुझे वो याद आ जाती है। अपने एक मैंने डेमोन्स्ट्रेशन ली, उसमें एक टीचर था, तो उससे मैंने पूछा कि बताएं जी ओपन the door sentence है? उसने कहा जी हाँ बिल्कुल है। टीचर की टीचर्स की जब डेमोन्स्ट्रेशन लेता हूं ना बेटे, तो उसमें बड़ी मतलब सख्ती करता होता हूं मैं। उसकी वजह यह है कि उसने पढ़ाना है, तो वो गलत कॉन्सेप्ट देगा तो पूरी आगे फिर गलत कॉन्सेप्ट जाएंगे लॉट में। तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा बताओ भाई ओपन the door में क्या ये सेंटेंस है? उसने कहा जी हाँ है। मैंने कहा सेंटेंस में clause का होना लाजमी है। कहता जी बिल्कुल। तो मैंने कहा clause सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन होता है। कहता जी हाँ जी। मैंने कहा बताएं जरा सब्जेक्ट और वर्ब किधर है। तो मुझे अभी तक याद है, उसने कहा सर ओपन सब्जेक्ट है, the verb है और डोर ऑब्जेक्ट है। मैंने कहा वाह वाह वाह, मैंने कहा क्या बात कर दिया। तो हुजूरे वाला ये भी जवाब आया था मुझे। <laughs> ठीक है, जब आप अपने दोस्त को कहते हो शट अप, तो वो आगे से कहता है you shut up. तो ओपन the door का मतलब है you open the door, close the window का मतलब है you close the window, sit down का मतलब है you sit down. <laughs> बाकी अंग्रेजी की तो रूह कांप गई थी। यानी जो भाई दा को जो वर्ब बोल रहा है अब, and he was there for teaching. यही बात है ना बेटे, यही तो है हमारे यहां अजाब, यही है कि यहां जो बंदा सब जगह से हार हूर जाता है ना, वो आखिर में टीचर बन जाता है बस। तो कुछ स्टूपिड्स होते हैं जो कि बाय चॉइस उस्ताद बनते हैं। अच्छा, अब मुझे बताएं जिसने सवाल पूछा था उनका सवाल क्लियर हुआ है? जाहिर आपने पूछा था?
मीर वाइज ने पूछा था। चलें, अच्छा मीर मीर वाइज को क्लियर हो गया है। अच्छा अब एक दूसरा फिक्रा ना जाहिर पूछ रहे हैं, स्टॉप। देखो जी एक फिक्रे का भी सेंटेंस होता है। स्टॉप का मतलब है असल में you stop. तो हुजूरे वाला स्टॉप भी सेंटेंस है जिसका सब्जेक्ट you है और वर्ब स्टॉप है। ओपन the door भी एक सेंटेंस है जिसमें यू जो है वो सब्जेक्ट है और ओपन वर्ब है। हाँ हदीका जैसे कह रही है गो। हाँ अब ये जो गो है, अब देखो आज हमें ये बातें करने का हक बनता है। यही बातें अगर मैं कल बताता ना आपको तो बहुत परेशान होते हैं हम लोग। जब हम झगड़े हैं, जब हम आपस में ड्रिल की है, जब हम सब्जेक्ट को पहचाना, फिर linking verb को पहचाना, फिर helping verb को देखा, फिर action verb को देखा, उसके बाद अब ये बहस हमारी करनी बनती है। ठीक है सदाम, मैं चला जाऊं? <laughs> अच्छा जी <laughs> ठीक है। अच्छा जी, अब हुजूरे वाला अगली जो गुजारिश है वो क्या है? How many helping verbs can come, Arbab, अच्छा, how many helping verbs can come with one action verb? ये अब हमारा आज का टॉपिक है, सेकंड लास्ट स्लाइस है उसका। एक मेन वर्ब के साथ या एक action verb के साथ या एक मेन वर्ब के साथ कितने हेल्पिंग वर्ब्स आ सकते हैं? हाँ जरमीना ठीक बता रही हैं। अब देखो जी, अब सेंटेंस लिखते हैं। I speak truth, sentence number two. I am speaking truth, हाँ जी बेटे, रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड है, don't worry, record कर रहे हैं जैन साहब ना। I have been speaking truth, I shall have been speaking truth. जीते रहे बेटे, जीते रहे। अच्छा जी, अब सबसे पहले तो हम इसमें करते हैं ना आइडेंटिफाई वर्ब को। इसमें मेन वर्ब को देखते हैं। स्पीक वर्ब है, सेंटेंस नंबर टू में स्पीकिंग वर्ब है, सेंटेंस नंबर थ्री में भी स्पीकिंग वर्ब है और सेंटेंस नंबर फोर में भी स्पीकिंग वर्ब है। अच्छा, सेंटेंस नंबर वन में कोई helping verb नहीं है, सेंटेंस नंबर टू में एम helping verb है, सेंटेंस नंबर थ्री में हैव और बीन दो हेल्पिंग वर्ब्स हैं और सेंटेंस नंबर फोर में शैल have been तीन हेल्पिंग वर्ब्स हैं। तो इसका मतलब यह हुआ कि किसी एक मेन वर्ब के साथ, किसी एक एक्शन वर्ब के साथ हो सकता है कि कोई भी helping verb ना हो, जैसे I speak truth या I spoke truth. हो सकता है एक हो, जैसे I am speaking truth, I was, जी संतोष बिल्कुल, I I I was speaking truth, I have been speaking truth, I shall have been speaking truth. तो मिनिमम जीरो और मैक्सिमम तीन हेल्पिंग वर्ब्स आ सकते हैं एक मेन वर्ब के साथ। यहां तक समझ आई है बात? यस। अच्छा, फिर मुझे बताओ, एक मेन action verb के साथ मिनिमम कितने हेल्पिंग वर्ब्स आते हैं? मिनिमम जीरो। शाबाश। देखे ना सेंटेंस नंबर वन में देखे ना जीरो है, I speak truth कोई helping verb नहीं है। अच्छा, अब मुझे बताएं कि एक मेन वर्ब के साथ, एक्शन वर्ब के साथ कितने मैक्सिमम हेल्पिंग वर्ब्स आ सकते हैं? शाबाश, थ्री हो गया।
शाबाश, बिल्कुल ठीक है जी, थ्री हो गया। That's good, that's good. अच्छा, अब मेरा अगला सवाल, सेंटेंस नंबर टू में मुझे नॉट लगा के दिखाओ, कहां लगाओगे? हाँ जी, इकरा सही कह रही है, मिनिमम जीरो मैक्सिमम थ्री। अच्छा, एम के बाद लग जाएगा नॉट। चलें, ये हो गया ठीक। सेंटेंस नंबर थ्री में मुझे नॉट लगा के दिखाओ। हाँ ठीक कह रहे हो बेटे, एडवर्ब है, लेकिन अभी बोलेंगे नहीं हम। सेंटेंस नंबर थ्री में नॉट आपने लगाया है have, have के बाद। सेंटेंस नंबर फोर में लगाओ, सेंटेंस नंबर फोर में। हम्म हुजूर सेंटेंस नंबर फोर में शैल के बाद लगेगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो नॉट लगाया जाता है वो पहले helping verb के बाद लगाया जाता है जनरली। तो I am not speaking truth, I have not been speaking truth and I shall not have been speaking truth. Generally ऐसा ही होता है। और नॉट की जगह पे ना अक्सर एडवर्ब्स भी आते हैं, वो अभी नहीं करवाता, बस ये नॉट की पोजीशन याद रखिएगा। अच्छा, अब अगली बात, अगर हमने क्वेश्चन बनाना हो तो पहला am I, have I, shall I. तो नॉट लगाना हो तो पहले helping verb के बाद not, question बनाना हो तो पहला जो helping verb होता है उसे ही हम स्टार्ट में ले जाते हैं। तो helping verb को भी आप बेचारे को डी वैल्यू ना कीजिएगा कभी, क्या है ये तो मेन वर्ब ही नहीं है, इसकी क्या औकात है। helping verb की अपनी ब्यूटीज हैं।
तो हम क्या बात कर रहे थे? हाँ जी बेटे, फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा। सेंटेंस का जो फर्स्ट लेटर होता है वो कैपिटल होता है। तो हम क्या बात कर रहे थे कि minimum zero, maximum three helping verbs with one main verb. दूसरी बात हमने की थी कि जो नॉट आता है वो फर्स्ट helping verb के बाद आता है। और तीसरी बात हमने की थी कि अगर हमने क्वेश्चंस बनाने हों तो हम पहले helping verb को ही शुरू में ले जाते हैं, वर्ब को ही शुरू में ले जाते हैं। Am I speaking truth question mark, am I not speaking truth question mark, have I been speaking truth, have I not been speaking truth, shall I have been speaking truth और shall I not have been speaking truth. तो helping verbs की अपनी ब्यूटीज हैं। अब मेरा बच्चा उसके बाद helping verb की पहचान के बाद अब मैं लिखता हूं फिक्रे, और उसमें से आप करोगे उसकी, ठीक है, और फिर मैं भेजूंगा आपको टेस्ट इसका। अब मैं सेंटेंस लिखता हूं, helping verb के बाद मेन वर्ब और I N जी लगा होता है। लाजमी नहीं है बेटे, लाजमी नहीं है। helping verb के बाद लाजमी नहीं है कि I N जी वाली फॉर्म आए, ठीक है ना। वो हम टेंसेस करेंगे तो उसमें देखेंगे फिर। ये सैयद अली हसनैन है, अच्छा ठीक है। चलो बेटे अब जरा ये एक्टिविटी करते हैं हम। सेंटेंस देखिए, Zia was ill and his doctor. हाँ जी मुंजा, ऐसे ही है, ऐसे ही है, गलत यूज करते हैं हम। तो ये जो मैंने आपको प्लेसेस बताई हैं ना, इनको याद रखना है। दो प्लेसेस बताई हैं मैंने आपको। नॉट लगाना है तो पहले helping verb के बाद, क्वेश्चन बनाना है तो पहले helping verb को ही स्टार्ट में लेके जाना है। हुजूर ये कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे ना हमारे माइंड में, we can write easily, आसानी से लिख पाएंगे फिर।
मुंजा समझ आई बेटे? हाँ संतोष, वो असल में ना बेटे मैंने इसे मैं फिर सीधा कर देता हूं, एक मिनट, इसे मैं अपनी जगह पे ले आता हूं क्योंकि वो तो क्वेश्चन बना के दिखाए थे ना मैंने। ये लें, ये देखो जी इजाज, आप ये बीन और हेल्पिंग बीन और have been को अभी छोड़ें, ये हम टेंसेस करेंगे तो हम उसे कंप्लीट करेंगे। आप ये देखें, जीते रहे बेटे संतोष, जीते रहे। आप ये देखें कि मैंने यूज इसका कैसे किया, बस ये देखो ना, मैंने पहले सेंटेंसेस में आपको क्या बताया भला कि मिनिमम एक मेन वर्ब है स्पीक, और एक मेन वर्ब के साथ कोई helping verb भी नहीं हो सकता, minimum zero helping verbs. Maximum sentence number two में वन, सेंटेंस नंबर थ्री में टू, सेंटेंस नंबर फोर में थ्री। आप देखो मैक्सिमम helping verbs आ सकते हैं तीन। फिर मैंने आपको यह बताया कि अगर आपने नॉट लगाना है तो वो पहले helping verb के बाद लगेगा। ये मैं स्टैरिक बना देता हूं यहां पे, एम के बाद not, have के बाद नॉट और शल के बाद नॉट। यहां पर नॉट्स लगने हैं बेटे। अब हम बाद में देखेंगे कि ये have been क्यों आ रहा है या शैल have been क्यों आता है, वो तो टेंस की बात है ना, तो हम बाद में देखेंगे। आपको यह समझ आई है कि अगर हमने not place करना है तो वो कहां पर आएगा, पहले helping verb के बाद आएगा। और क्वेश्चन बनाना है तो कैसे बनाएंगे, पहले helping verb को स्टार्ट में लेके जाएंगे। अच्छा, अब ये एक्टिविटी जरा देखिए। Zia was ill and his doctor advised rest, comma so he slept and comma and नहीं, एक मिनट ठहरो, अभी इतना लंबा चौड़ा सेंटेंस नहीं लिखता मैं। रहमानुल्लाह, देखो मेरा बच्चा, आप पूछ रहे हैं वर्ब के साथ helping verb क्यों लगाते हैं।
बाज औकात जो वर्ब होते हैं वो अपना टेंस नहीं बता सकते। अब रहमान का क्वेश्चन पहले सुने। रहमान पूछ रहे हैं वर्ब के साथ helping verb क्यों लगाते हैं। अब ये मेरा सेंटेंस देखो, आई टीचिंग। अब मुझे बताओ कि इस फिक्रे का टेंस क्या है आई टीचिंग का। हालांकि टीचिंग वर्ब है, टेंस नहीं बता रहा ये। जब तक टीचिंग से पहले एम नहीं आएगा तो कैसे पता चलेगा कि ये प्रेजेंट टेंस है? जब तक टीचिंग से पहले वॉज नहीं आएगा तो कैसे पता चलेगा पास्ट टेंस है? अब देखो ना, टीचिंग तो मेन वर्ब था ना, अब हमने is helping verb लगाया है, helping verb ने बताया कि टेंस कौन सा है, वॉज। अब helping verb ने बताया कि टेंस पास्ट है। अब अगर मैं यहां पर लिख दूं shall be, Siraj two months है बेटे, शैल बी। अब शैल बी ने लगाया है, शैल बी ने बताया, अब ये दो हेल्पिंग वर्ब्स आए हैं, अब इन्होंने बताया है कि डायरेक्शन फ्यूचर है। हाँ जी, तो helping verb हम नंबर वन इसलिए लगाते हैं कि वो टेंस बताते हैं, नंबर टू हम इसलिए लगाते हैं कि वो सब्जेक्ट के बारे में भी बताते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि एम, एम ये भी तो बता रहा है ना कि मेरा सब्जेक्ट I है, यहां पर इज नहीं लगा सकता मैं। इज अगर लगाऊंगा तो इज मांगेगा ही को, इज मांगेगा शी को, इज मांगेगा इट को, इज मांगेगा सिंगुलर नेम को। रहमानुल्लाह, ये हो गई दूसरी बात। हेल्पिंग वर्ब्स जो होते हैं बेटे, जो एसे और प्रेसी और कॉम्प्रीहेंशन है ना, वो टोटली डिफरेंट फील्ड है, टोटली। ये जो इस वक्त हमारा ये जो सिलसिला चल रहा है ये सिर्फ Grammar का है। तो अगर मैं Grammar के साथ प्रेसी, कॉम्प्रीहेंशन और एसे को भी जोड़ दूं ना, फिर two months are not sufficient for that. हाँ जी शहजाद, मॉडल वर्ब्स भी करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? मॉडल वर्ब्स भी करेंगे, सेमी मॉडल्स भी करेंगे। अभी तो अभी तो पार्टी शुरू हुई है।
अच्छा, जिस बेटे ने पूछा था उसे क्लियर हुआ है? रहमानुल्लाह, ठीक हो गया। अच्छा अब बेटे मेरी एक फरमाइश है, वो पूरी कर दो बस। अब देखो जी, अब मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, मीर वाइज यस, हर लेक्चर की रिकॉर्डिंग मिलेगी। हाँ बेटे इकरा ऐसा ही है, ऐसा ही है। और इंग्लिश को, हाँ जी, और इंग्लिश को टफ भी तो बहुत बनाया हुआ है ना हमने, हवा भी तो बनाया हुआ है ना। इसे एज अ लैंग्वेज नहीं ना लिया हमने, इसको एज अ कॉलोनाइज्ड लिया है, एज अ महकूम। अच्छा जी, अच्छा अब मेरी एक पहले एक आखिरी बात सुन लें, मुझे एक आइडेंटिफिकेशन चाहिए आप लोगों से बस। मुझे बताओ इस सेंटेंस में कितने क्लॉजेज हैं? Zia was ill and his doctor advised rest. Kiran कह रही हैं दो, जरमीना कहती हैं दो, ये मुझे नाम नहीं समझ आया। A W L A S, औलास, जुबैर, सना, अमीर हमजा, सब कह रहे हैं दो। शाबाश शाबाश। आइडेंटिफाई कर दो जरा मुझे, मुझे जरा आइडेंटिफाई करके बताओ कैसे दो, कैसे? नहीं किरण, जिया और वॉज ये है एक क्लॉज। हाँ जी, डॉक्टर और एडवाइज्ड ये है दूसरा क्लॉज। हाँ जी नूर, हाँ जी संतोष ने ठीक कहा है, अवैस सही कह रहे हैं, मीर वाइज ने भी ठीक कहा है, अमीर हमजा, हाँ अमीर हमजा जिया के साथ वॉज भी तो लगाओ ना।
अब देखो ना, जिया सब्जेक्ट है और वाज linking verb है, यहां डॉक्टर सब्जेक्ट है और एडवाइज्ड helping verb है, ओ सॉरी एडवाइज action verb है। तो याद रखना कि सब्जेक्ट और linking verb भी clause बनाते हैं। हाँ हमजा भट्ट बिल्कुल सही कह रहे हो आप, जिया और वाज वन clause है और हमजा भट्ट कह रहे हैं डॉक्टर और एडवाइस दूसरा clause है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिर समझो मेरी बात, बल्कि ये लिखो ना, इसे हम इसे हम लिखते हैं सब्जेक्ट <laughs> जिया छोटा नाम है ना इसलिए मैं लिखता हूं बेटे। इल को छोड़ें क्या है, उसे अभी हम बात ही नहीं करते, हमने तो clause ढूंढना है ना, सब्जेक्ट और वर्ब ढूंढना है ना। तो सब्जेक्ट प्लस नहीं नहीं सिराज, सब्जेक्ट और helping verb clause नहीं बनाते। Subject plus linking verb is equal to clause. नहीं बेटे, रेस्ट शामिल नहीं है। फिर देखो ना इजाज, clause होता क्या है, सब्जेक्ट और वर्ब का मजमुआ होता है। तो subject plus linking verb is equal to clause और subject plus action verb is also equal to clause. हाँ रहमानुल्लाह बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और मैंने आपको कहा था कि action verb हो या linking verb हो, दोनों की सेम वैल्यू है। जीते रहे बेटे संतोष, जीते रहे। Zia was ill and his doctor advised him rest. अब एक मिनट, अब मैं इसे आगे बढ़ाता हूं बेटे। मैंने clause को सेंस से कोई रिलेट ही नहीं था किया इकरा, मैंने clause की डेफिनेशन क्या बताई थी आपको?
बल्कि हमने डेफिनेशन बनाई थी ना, सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बो क्लॉज होता है। अमीर हमजा ठीक है, बिल्कुल सही है। हाँ, सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बो क्लॉज है। अब सब्जेक्ट या एक्शन वर्ब हो तो भी क्लॉज है, सब्जेक्ट और linking verb हो तो भी क्लॉज है, सब्जेक्ट और helping verb क्लॉज नहीं बना सकते। जैसे हम इधर से इधर से उठा लेते हैं, देखो आप मुझे बताओ सेंटेंस नंबर वन का क्लॉज क्या है? इस सेंटेंस का क्लॉज बताओ। I speak, शाबाश, आई और स्पीक, शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक है। हदीका, इकरा, अच्छा, most of the time we take subject and predicate. नहीं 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 नहीं, प्रेडिकेट का मैंने नाम ही नहीं लिया बेटे किरण, प्रेडिकेट ना, मैंने तो आप लोगों को चीजें पढ़ानी है, समझानी है। प्रेडिकेट की बारी जब आएगी तब मैं बोलूंगा। सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बो क्लॉज होता है। हाँ अच्छा, सेंटेंस नंबर टू का क्लॉज बताओ कौन सा है? <laughs> बुक में तो बेटे ऐसे ही लिखा होता है। अगर देखो ना बुक से ही पढ़ना होता तो आज हम वीडियो लेक्चर क्यों ले रहे होते, अगर बुक से सारी चीजें बताती तो। सेंटेंस नंबर टू में आई और स्पीकिंग क्लॉज है हुजूर। हाँ, तो आप ये ना कहिए कि आई और एम यहां पर क्लॉज है, आई और स्पीकिंग क्लॉज है। सेंटेंस नंबर थ्री में भी आई आई और speaking clause. Sentence number four में भी आई और स्पीकिंग क्लॉज है।
Sentence number one, sentence number two में भी आई और स्पीकिंग clause है। सेंटेंस नंबर वन में भी आई और स्पीक clause है। तो सब्जेक्ट और action verb clause होता है, सब्जेक्ट और linking verb भी clause होता है। जैसे कि ये देखें, Zia was ill, I am in the room, यहां पर I am clause है, लेकिन I am studying in the room में आई और स्टडिंग clause है, एम नहीं। Helping verb can not make a clause. लिख के बताऊं, देखो, I study regularly, I am a student और I am studying now. अब देखो, सेंटेंस नंबर वन में आई और स्टडी clause है, सब्जेक्ट और action verb. Sentence number two में आई और एम clause है, आई और एम, क्योंकि सब्जेक्ट और helping verb भी, सब्जेक्ट और linking verb भी, सब्जेक्ट और linking verb जो है ये भी clause होता है, लेकिन आई और स्टडिंग clause है यहां। Helping verb बेचारा छोटा, ये नहीं clause. हाँ संतोष, ग्रुप बना हुआ है बेटे, ग्रुप बना हुआ है, ठीक है। चलें जी, जैन साहब की तरफ से मुझे ऑर्डर आ गया कि काइंडली वाइंड अप। यहां तक करते हैं आज मुकम्मल, और अब हम मिलेंगे कल। अल्लाह हाफिज। <laughs> मासूम छोटू हैज नो वैल्यू ऑफ, हाँ जी, इसकी इसकी कोई वैल्यू नहीं है clause में। जजाकल्ला बेटे संतोष, thank you. अच्छा, जैन साहब कुछ फरमा रहे हैं, एडमिन आपको कुछ बताएगी। जैन साहब कह रहे हैं, सिद्रा कह रही हैं अल्लाह हाफिज। अच्छा, जिन्होंने लीव करना है वो लीव कर दें, जिन्होंने क्वेश्चंस पूछने हैं मुझसे। मुझ